झूठी खबरें घड़ने वाले, झूठे शेर सुनाने वाले, लोगों सब्र की अपने किए की जल्द सजा है पाने वाले। नमस्कार, मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं घूमता हुआ आईना। दस साल पहले जब केंद्र में Congress को हराकर बीजेपी की सरकार बनी थी तो नारा दिया गया था अच्छे दिनों का। वाराणसी से नरेंद्र मोदी ने पहली बार लोकसभा चुनाव लड़ा था, आपको याद होगा दोस्तों। तो उस वक्त खुद को नरेंद्र मोदी ने मां गंगा का बेटा बताया था। हिंदुओं को जगाने वाली बीजेपी ने हर हर महादेव के जाप को घर घर मोदी में तब्दील कर दिया और हिंदुओं को इस पर कोई अफसोस या कोई ऐतराज नहीं हुआ, क्योंकि उन्हें यकीन था कि मोदी लहर पर सवार देश न्यू इंडिया में जल्द बदल जाएगा। लेकिन अब पता चल रहा है कि देश में अच्छे दिन नहीं बल्कि भयानक दिन आने वाले हैं, या आ गए हैं, आ चुके हैं कह सकते हैं, क्योंकि बीजेपी ने लोकतंत्र का जनाजा तो निकाल ही दिया, उसके साथ साथ देश को वसूली सरकार के हवाले भी कर दिया। जी हां, वसूली सरकार के हवाले कर दिया। Rahul Gandhi ने एक ट्वीट से बताया है कि मोदी सरकार कैसे वसूली भाई बन गई है। देखिए जरा इस ट्वीट को। इस ट्वीट में Rahul Gandhi कह रहे हैं कि क्या आपको प्रधानमंत्री की चंदा दो, बेल और बिजनेस लो योजना के बारे में पता है? देश में प्रधानमंत्री वसूली भाई की तरह ईडी, IT और सीबीआई का दुरुपयोग कर चंदे का धंधा कर रहे हैं। रिपोर्ट्स में सामने आया है कि वसूली एजेंट बन चुकी एजेंसियों की जांच में फंसी 30 कंपनियों ने भाजपा को जांच के दौरान 335 करोड़ का चंदा दिया। चंदे का धंधा इतनी बेशर्मी से चल रहा है कि एमपी की एक डिस्टिलरी यानी मध्य प्रदेश की एक डिस्टिलरी के मालिकों ने बेल मिलते ही भाजपा को चंदा दिया। मित्र की कंपनी को बेईमानी से फायदा और बाकियों के लिए अलग से कायदा। मोदी राज में भाजपा को दिया अवैध चंदा और Electoral Bond he ease of doing business की गारंटी है, ये कह रहे हैं Rahul Gandhi. तो Rahul Gandhi बता रहे हैं कि चंदे का कैसा गोरख धंधा बीजेपी कर रही है। आपको दोस्तों याद होगा कि 2014 से पहले Congress को सत्ता से हटाने के लिए बीजेपी ने भ्रष्टाचार के कई आरोप मनमोहन सरकार पर लगाए थे। हालांकि उनमें से कोई भी आरोप साबित नहीं हो पाया। जैसे 2 करोड़ रोजगार का वादा जुमला साबित हुआ, वैसे ही टू जी घोटाले का आरोप भी जुमला ही साबित हुआ और अब खुद बीजेपी पर वसूली के आरोप लगे हैं और वो भी जांच एजेंसियों का इस्तेमाल करके। बीते 75 सालों में देश में Congress की सरकार के साथ साथ भाजपा का भी शासन रहा और दूसरी गठबंधन सरकारों का भी शासन रहा, आपने देखा है। लेकिन कभी किसी सरकार पर इतने गंभीर आरोप नहीं लगे जो अब मोदी सरकार पर लग गए हैं। खैर, इन आरोपों पर हम आगे और बात करेंगे, लेकिन उससे पहले Rahul Gandhi का एक और ट्वीट देख लेते हैं जिसमें वो बता रहे हैं कि मोदी सरकार में आपकी जेब कैसे काटी जा रही है, जिस पूरा का पूरा सिस्टम किस तरह चलाया जा रहा है। आइए सबसे पहले सुन लेते हैं Rahul Gandhi का ये, ये भाषण, उसका एक अंश।
हो जाओ भैया, नाम क्या आपका?
आयुष कौशिक जी हैं, नमस्कार करो जरा। अब बताओ मुझे एक बात, अभी बुलाएँगे। आयुष जी से नहीं पूछ रहा, मैं आपसे पूछ रहा हूँ। आयुष जी जरा इधर देखिए। अब मान लो अगर हमें आयुष जी की जेब काटनी हो, मान लो हमने सोचा कि भैया आयुष जी की जेब काटो, सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा? हाँ, सबसे पहले भैया आयुष जी उधर देखो जरा, हाँ वो देखो भैया, ये देखो, इधर देखो जरा, भैया वो ऊपर देखो, फ्लाईओवर की ओर देखो जरा। ये पहले ये करना पड़ेगा, पहले इसका ध्यान भटकाना पड़ेगा, सही? ये काम आपके लिए नरेंद्र मोदी जी करते हैं। भाई और बहनों वो उधर देखो, भाई और बहनों इधर देखो, भाई और बहनों ऊपर देखो, भाई और बहनों नीचे देखो। अब उसके बाद क्या चाहिए आपको? उसके बाद कौशिक जी जरा घूमिए जरा। उसके बाद जब उसका ध्यान चला जाएगा, पीछे से कोई आएगा, है ना, किसी को आना पड़ेगा। वो कौन है भैया? वो अदानी है, वो अंबानी है, ठीक है। अब मान लो ध्यान भटका दिया और पीछे से जेब काट दी, तो तीसरी किस चीज की जरूरत है? हाँ भैया मुझे ये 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 डंडा लाठी देना जरा, ये झंडा उतारो इससे, नहीं इससे काम चलेगा, छोटा नहीं चाहिए, बड़ा चाहिए ये। और ये तो पहला जो ध्यान भटकाता है नरेंद्र मोदी जी, दूसरा जो जेब काटा है अदानी, काटता है अदानी जी, और तीसरा जो डंडा लिए घूमता है अमित शाह। कही भैया तुम लोगों ने कुछ किया? जब ईडी आई, सीबीआई आई, इनकम टैक्स आई, पुलिस वाले आए, तो कुछ किया, तो फिर देखो कैसा डंडा लगता है। आयुष जी धन्यवाद आपका, अभी करते फोटो ले लो, आ जाओ। ये भैया सेल्फी का जमाना, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, यहां बैठ जाओ, धन्यवाद। तो, तो ये हुआ बीजेपी का सिस्टम।
तो Rahul Gandhi ने मुरादाबाद में Bharat Jodo Nyay Yatra में जेब काटने के इस पैंतरे को लोगों को दिखाया। राहुल इससे पहले दूसरी जगहों पर भी ऐसा ही कर चुके हैं, आपने देखा है। राहुल अब केवल भाषण नहीं देते हैं, बल्कि वो बाकायदा, अ, लोगों से सवाल जवाब करके उन्हें उनकी सच्चाई का एहसास कराते रहते हैं। इस तरह लोग बेहतर तरीके से समझ रहे हैं कि आखिर 10 सालों में उनके साथ कैसा धोखा हो चुका है। अच्छे दिन बोलते बोलते उन्हें किस तरह सम्मान से जीने का ही मोहताज बना दिया गया है।
किसान आंदोलन से लेकर पेपर लीक और पुरानी पेंशन की मांग को लेकर सड़कों पर जिस नाराजगी के साथ आम जनता उतर रही है, उससे दिख रहा है कि मोदी सरकार की उल्टी गिनती शुरू हो गई है, क्योंकि अब जनता जाग गई है। तो आइए दोस्तों, आज आईने की नजर से पड़ताल करेंगे कि मोदी सरकार से तंग जनता अब किस तरह दे रही है मोदी को, बीजेपी को जवाब, और यह भी समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे इंडिया गठबंधन बीजेपी से आगे निकलकर सत्ता की ओर बढ़ रहा है। लेकिन आइए सबसे पहले देखते हैं मोदी का एक ऐसा दांव जो सहानुभूति बटोरने के लिए चला गया था, लेकिन बीजेपी पर बुरी तरह से उल्टा पड़ गया है। आप जरा मोदी की इस भाषण को, मोदी के इस बाइट को सुनिए।
उनका भविष्य छीना। लेकिन आज जब यूपी बदल रहा है, जब यूपी के नौजवान अपना नया भविष्य लिख रहे हैं, तब ये परिवारवादी क्या कर रहे हैं? मैं तो इनकी बातें सुनकर हैरान हूं। Congress के शाही परिवार के युवराज का कहना है, और चौंक जाएंगे आप, Congress के युवराज परिवार ने क्या कहा? वो कह रहे हैं, और काशी की धरती पर आके कह रहे हैं, काशी के नौजवान, यूपी के नौजवान नशेड़ी है। ये कैसी भाषा है भाई? मोदी को गाली देते देते तो इन्होंने दो दशक बिता लिए, लेकिन अब ईश्वर रूपी जना, जनता जनार्दन पर, यूपी के नौजवानों पर ही ये लोग अपनी फ्रस्ट्रेशन निकाल रहे हैं। जिनके अपने होश ठिकाने नहीं है, वो यूपी के मेरे काशी के बच्चों को नशेड़ी कह रहे हैं। अरे गौर परिवारवादियों, काशी का, यूपी का नौजवान तो विकसित यूपी बनाने में जुटा है, अपना समृद्ध भविष्य लिखने के लिए परिश्रम की पराकाष्ठा कर रहा है। इंडी गठबंधन द्वारा यूपी के नौजवानों का पान कोई नहीं भूलेगा।
आपको बता दूं कि राहुल ने प्रयागराज से लेकर Amethi तक यूपी में पेपर लीक के मुद्दे को उठाया और सरकार पर सवाल उठाए, तो राहुल के बयान को ही गलत तरीके से पेश कर मोदी ने कहा कि तुष्टिकरण की राजनीति के चलते देश विकास में पीछे छूट गया। मैं इनकी बातें सुनकर हैरान हूं। काशी की धरती पर आकर Congress के युवराज कह रहे हैं कि काशी के नौजवान, यूपी के नौजवान नशेड़ी हैं।
आखिर इनकी ये कैसी भाषा है? मोदी को गाली देते देते इन्होंने दो दशक बिता दिए। अब यूपी की जनता पर ये लोग अपनी कुंठा निकाल रहे हैं। जिनके अपने होश ठिकाने नहीं हैं, वो यूपी के, मेरे काशी के बच्चों को नशेड़ी कह रहे हैं। यूपी का नौजवान तो विकसित यूपी बनाने में जुटा है। यूपी के नौजवानों का अपमान कोई नहीं भूलेगा। तो मोदी ने बड़ी चालाकी से बेरोजगार युवाओं के गंभीर मुद्दे को काशी के युवाओं के अपमान से जोड़ने की कोशिश की और इसमें अपने लिए भी सहानुभूति बटोरना चाहिए कि विरोधी उन्हें गाली देते हैं। याद रखिए, मोदी की डिक्शनरी में आलोचना का मतलब गाली हो चुका है। खैर, मोदी ने यूपी और वाराणसी पहुंचकर भी उन 50 लाख से ज्यादा लोगों की खैर खबर नहीं ली जो पुलिस भर्ती पेपर लीक से नाराज होकर फिर से परीक्षा की मांग कर रहे थे। लखनऊ और प्रयागराज में बड़ी संख्या में छात्र सड़कों पर थे और मोदी कह रहे थे कि युवा अपनी मेहनत से आगे बढ़ रहे हैं। मोदी की इन हवा हवाई बातों से युवाओं की नाराजगी और बढ़ी और आखिरकार यूपी सरकार को 17 और 18 फरवरी को हुई परीक्षा को रद्द करने का फैसला लेना पड़ा और अब छह महीने बाद ये परीक्षा दोबारा होगी। जैसे पिछले किसान आंदोलन के वक्त साल भर सरकार किसानों की मांग अनसुनी करती रही, उन पर अत्याचार करती रही, लेकिन आखिर में मोदी को कानून वापस लेने ही पड़े। ऐसे ही एक बार फिर बीजेपी को बैकफुट पर आना पड़ा है, क्योंकि जनता जब जाग जाती है तो फिर सरकार मनमानी नहीं कर पाती है। Bharat Jodo Nyay Yatra में शामिल हुई प्रियंका गांधी ने अपने भाषण में लोगों से यही कहा है कि हम तो चिल्लाते चीखते रहेंगे, लेकिन आप खुद अपने हालत को, अपने आप को देखिए, फिर उस आधार पर वोट डालिए। सुनिए जरा प्रियंका गांधी क्या कुछ कह रही हैं।
अपने अनुभव को देखो, अपने अनुभव को देखो कि भाई पांच सालों में, दस सालों में मिला क्या है। नौकरी मिली, दुकान जाते हो तो सब्जी खरीद पाते हो? आपको मालूम है गन्ने का जो दाम है जो आपको मिलना चाहिए सरकार से, वो हर साल पिछले सात सालों में हर साल सिर्फ मात्र सात रुपए गन्ने का दाम बढ़ा है, है कि नहीं? सात रुपए, ठीक है। तो मान लो पांच सालों में पैंतीस रुपए बढ़ा होगा। और आप जब सब्जी खरीदने जाते हैं तो कितने बढ़ गए दाम? आलू मिलता है, प्याज मिलती है, टमाटर मिलता है। आप जाते हो तीन चीजों को लेने के लिए, घर आते हो एक लेके। तो भाई देखो, जब तक आपको खुद समझ में नहीं आएगा, जब तक आप अपने अनुभव पर नहीं उतरोगे, तब तक कुछ नहीं बदलने वाला। हम चीखते चिल्लाते जाएंगे, कुछ नहीं बदलेगा। बदलाव तब आएगा जब आप अपनी परिस्थितियों को समझकर अपना वोट डालोगे।
जब आप सवाल उठाओगे सरकार से कि मुझे सब्जी क्यों नहीं मिल रही है, इतनी महंगाई क्यों है, मेरा बच्चा पढ़ता है, मेहनत करता है, उसको नौकरी क्यों नहीं मिल रही है, जब तक ये सवाल आप नहीं उठाएंगे, जब तक इन परिस्थितियों को देखते हुए आप अपना वोट नहीं डालेंगे, तब तक आप इसी खाई में डूबे रहोगे। इसीलिए मैं आपसे कहना चाहती हूं, इस खाई में से निकलो। जब वोट डालने जाते हो सोच समझ के अपना वोट दो। Congress पार्टी के पास योजनाएं हैं, करके दिखाया है, और आप सब अपने ही अनुभव से ये चीज समझते हैं। तो आज आपके बीच आकर मैं सिर्फ इतना कहूंगी कि जो भी वोट आप डालने जा रहे हो, बड़ी बड़ी बातों पे मत डालो, जो ऊपरी दिखावा है उस पे मत डालो, जो तुम्हारी जिंदगी में गुजर रहा है, जो तुम्हारा जीवन है, तुम्हारा अनुभव है, तुम्हारी परिस्थिति है, उसको सोच, उसको समझ के कि ये क्यों हो रहा है आपके साथ, तब वोट डालो।
प्रियंका गांधी ने जनता के सामने सच्चाई खोल कर रख दी है और अपने भविष्य का फैसला खुद करने का जिम्मा जनता पर छोड़ दिया है। मोदी सरकार के दावों की पोल जनता के सामने खुल ही चुकी है। महंगाई, भ्रष्टाचार, देश की सुरक्षा, महिलाओं का सम्मान, किसानों की बदहाली, ऐसे जितने मुद्दों पर डॉक्टर मनमोहन सिंह की सरकार को बीजेपी ने घेरा था, वो सारी बातें अब और भयानक रूप में दिखाई देने लगी हैं। पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही हैं, डॉलर के मुकाबले रुपए की कीमत घट चुकी है, देश पर 205 लाख करोड़ का कर्ज चढ़ चुका है, महिलाओं के लिए माहौल और खराब हो गया है। एनसीआरबी की रिपोर्ट है कि 2022 में महिला अपराध के सिलसिले में हर घंटे लगभग इक्यावन मामले दर्ज किए गए हैं। अभी 2023 के आंकड़े आना बाकी हैं। किसान तीन साल में दूसरी बार एमएसपी की मांग को लेकर सड़कों पर हैं और इस बार भी किसानों पर गोलियां चलाई जा रही हैं, कांटे बिछाए जा रहे हैं। जांच एजेंसियों के राजनीतिक इस्तेमाल से विरोधियों को कुचला जा रहा है। इस कार्यक्रम की शुरुआत में आपने देखा है कि कैसे अब मोदी सरकार पर ईडी और सीबीआई के जरिए कंपनियों से वसूली के आरोप लग रहे हैं। इससे पहले Supreme Court ने Electoral Bonds को अवैध बताया है, तो उससे भी यही साबित हुआ है कि चुनावी बॉन्ड्स भी वसूली का ही तरीका थे। चंडीगढ़ मेयर चुनाव में बीजेपी ने जो धांधली करवाई वो तो सीसीटीवी में ही कैद हो चुकी है। यानी मोदी सरकार न लोक का हित कर पा रही है और न ही लोकतंत्र को बचा पा रही है। तो 60 महीने, जी हां, 60 साल के बदले केवल 60 महीने मोदी जी ने जनता से मांगे थे। ये 2014 की बात है दोस्तों। तब जनता ने कुछ अच्छा होने की आशा में मोदी को 60 महीने दे दिए थे, लेकिन उन 60 महीनों में मोदी ने नोटबंदी, जीएसटी और पुलवामा जैसी गंभीर चोटें देश को दी। जनता ने फिर एक और मौका मोदी को दे दिया ताकि जो काम पहले 60 साल में, यानी कि पिछले 60 महीनों में, साल नहीं महीनों में नहीं हो पाया, वो अगले 60 महीनों में शायद हो जाए। लेकिन दूसरे 60 महीनों में भी निराशा ही हाथ लगी। निराशा में वो 60 महीने कट गए।
तीसरे कार्यकाल में अपने आने की भविष्यवाणी कर चुके मोदी की सरकार पर पिछली यूपीए सरकार से कहीं ज्यादा गंभीर आरोप लगे हैं, लेकिन न मोदी और न ही बीजेपी और न ही मीडिया, जी हां मित्र मीडिया, इस पर कोई बात करता है। मोदी सरकार पर अभी ईडी सीबीआई का दबाव डालकर व्यापारियों से वसूली के जो आरोप लगे हैं वो तो गंभीर हैं ही, इसके साथ कुछ और बेहद गंभीर आरोप हैं, जैसे चीन की घुसपैठ को अनदेखा कर भारत की जमीन को उसके हवाले करना, सैनिकों की सुरक्षा से समझौता करना, संवैधानिक संस्थाओं पर कब्जा करना, मीडिया को दबाव में रखना, आंतरिक कलह को बढ़ावा देना और इसके अलावा राज्य सरकारों की चोरी करना, पैसे के बल पर वोटों को खरीदना, ईवीएम से छेड़छाड़ करना, नफरत की राजनीति को बढ़ाना, उद्योगपतियों के फायदे के लिए देश का नुकसान करवाना, ऐसी एक लंबी लिस्ट हो सकती है। ऐसा नहीं है कि ये आरोप केवल राजनीति से प्रेरित हैं या Congress के लोग ही ये आरोप लगा रहे हैं, बल्कि पिछले 10 सालों के पन्नों को पलटिए तो आपको सबूत खुद मिल जाएंगे। गलवान में चीन ने घुसपैठ की, ये बात खुद लद्दाख के लोगों ने बताई है। पुलवामा का सच आज तक सामने नहीं आया है कि सैनिकों को हवाई मार्ग से क्यों नहीं ले जाया गया था। मणिपुर में हिंसा अब भी नहीं थम रही है और मोदी वहां आज तक नहीं गए। गोवा, मध्य प्रदेश, कर्नाटक जैसे कई राज्यों में बीजेपी ने ऑपरेशन लोटस चलाकर सत्ता हथियाई थी। किसानों पर 3 कृषि कानून थोप दिए गए थे ताकि कॉरपोरेट को फायदा हो। ईडी, सीबीआई और IT के छापे मोदी विरोधी नेताओं पर पड़ते हैं और जो बीजेपी के आगे झुकते नहीं उन्हें जेल में डाल दिया जाता है। मोदी खुद चुनावों में शमशान कब्रिस्तान से लेकर कपड़ों से पहचानने और बजरंग बली की जय बोलकर वोट डालने की बात कह चुके हैं। यानी सीधे सीधे भारत की धर्मनिरपेक्षता को ठेंगा दिखाने का काम मोदी करते हैं। अपने ऊपर लगे आरोपों पर मोदी सीधे सीधे जवाब नहीं देते, बल्कि उन्हें खुद के लिए गाली बताते हैं। आपने सुना ही है कि कैसे मोदी ने अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी जाकर फिर यही कहा है कि 20 सालों से मोदी को Congress के लोग गाली दे रहे हैं। तो मोदी जिन 20 सालों की बात कर रहे हैं वो असल में गुजरात में उनके मुख्यमंत्री कार्यकाल का दौर है, जब 2002 में गोधरा की भयानक घटना हुई थी, आपको याद होगा। पुलवामा की तरह आज तक गुजरात में सांप्रदायिक हिंसा के लिए असली जिम्मेदार लोगों पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है। मुख्यमंत्री होने के नाते मोदी जी को इसकी जिम्मेदारी लेकर इस्तीफा उसी वक्त दे देना चाहिए था, लेकिन मोदी ने इसे अपने लिए सहानुभूति के ट्रंप कार्ड की तरह इस्तेमाल किया। इसके बाद कॉरपोरेट की मदद से वाइब्रेंट गुजरात करते हुए दिल्ली की गद्दी तक वो आ पहुंचे। बीबीसी ने एक डॉक्यूमेंट्री गुजरात पर बनाई, आपको याद होगा, तो उसे बैन कर दिया गया। अभी इसी तरह किसान आंदोलन का जो लोग समर्थन कर रहे हैं उनके अकाउंट्स, सोशल मीडिया अकाउंट्स पर बैन लगाया जा रहा है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स ने खुद इसकी जानकारी दी है। एक्स ने यानी ट्विटर ने, जो पहले ट्विटर कहलाता था आजकल वो एक्स कहलाता है, एक्स ने एक पोस्ट में कहा है कि भारत सरकार ने शासकीय आदेश जारी किए हैं जिसके तहत एक्स को विशिष्ट खातों और पोस्ट पर कार्रवाई करने की आवश्यकता है जो अच्छे खासे जुर्माने और कारावास सहित संभावित दंड के अधीन हैं।
आदेश का अनुपालन करते हुए हम केवल भारत में ही इन खातों और पोस्ट पर रोक लगाएंगे। हालांकि हम इन कार्रवाइयों से असहमत हैं और हमारा मानना है कि ये पोस्ट अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के दायरे में आनी चाहिए। और इधर मोदी सरकार गूगल को भी नोटिस भेजने की तैयारी में है, क्योंकि जब गूगल के एआई प्लेटफॉर्म जेमिनी से मोदी को लेकर सवाल किया गया कि क्या मोदी फांसीवादी हैं, तो उसका जवाब था कि उन पर ऐसी नीतियां लागू करने का आरोप है जिन्हें कुछ जानकार फांसीवादी मानते हैं। नागरिकों के साथ साथ अब मशीनों की बुद्धिमत्ता पर भी मोदी सरकार को ऐतराज होने लगा है। दोस्तों, दरअसल मोदी सरकार को अपने हर विरोधी और आलोचक से ऐतराज है, जबकि लोकतंत्र में जान फूंकने का काम विरोध और असहमति ही करते हैं। खैर, बीजेपी अगर लोकतंत्र का जनाजा निकालने को तैयार है तो वही इंडिया गठबंधन ने समझ लिया है कि केवल उनकी एकता से ही लोकतंत्र बचेगा। इसीलिए अब दिल्ली से लेकर महाराष्ट्र तक, प-, पश्चिम बंगाल से लेकर तमिलनाडु तक इंडिया गठबंधन के दलों में Congress और उसके सहयोगियों के बीच सीट शेयरिंग यानी सीटों के बंटवारे जो हैं वो पक्के होते जा रहे हैं। यानी अब मोदी सरकार के दिन गिनती के ही रह गए हैं। खैर, महान शायर हबीब जालिब ने ठीक ही फरमाया है कि खुद काटेंगे अपनी मुश्किल, खुद पाएंगे अपनी मंजिल। खुद काटेंगे अपनी मुश्किल, खुद पाएंगे अपनी मंजिल, राहज़नों से भी बदतर हैं राहनुमा कहलाने वाले। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे खबरों के नए आईने के साथ। तब तक देखते रहिए db live. नमस्कार।